हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल SR JAJORIYA पर स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Framing Questions। परीक्षा में आपको एक आंसर दिया होगा और कहा जाएगा कि इससे आप क्वेश्चन बनाइए। तो देखिए, सभी स्टेट में, सभी क्लासों में लगभग इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। राजस्थान बोर्ड में भी स्पेशली ये टॉपिक दिया हुआ है और आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखें, आपका पूरा कॉन्सेप्ट मैं क्लियर करूंगा और पूरे में से पूरे मार्क्स आपको मिलेंगे। देखिए, इंग्लिश में क्वेश्चंस दो प्रकार से बनते हैं, या तो वो हेल्पिंग Verb से शुरू होगा, जैसे is, are, am, was, were, has, have, had, will, shall, do, does, did, can, may, या और भी मॉडल Verb है वो सभी इसी में आ जाएगी। या फिर वो डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होगा, जैसे why, what, when, where, who, whom, whose और हाउ। अब आप यहां समझिए, देखिए Framing Question के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये, अगर मान लीजिए आपको आंसर में यू दिया हुआ है तो आप उसके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप आई या वी में उसे चेंज कर दें। यदि ऑब्जेक्ट के रूप में यू दिया है तो आप उसे मी या अस में चेंज कर दें, और यदि इनमें से कोई दिया हुआ है तो आप उसे यू में चेंज कर दें। लेकिन सामान्यतः यदि आपको यू दिया हुआ है सब्जेक्ट के रूप में तो आप उसे आई में चेंज करें, आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब यहाँ पे देखिए, यदि आपको आंसर में योर दिया है तो आप क्वेश्चन बनाते समय उसे माई या और में चेंज कर दें उसके अकॉर्डिंग। क्लियर है? अब यदि दोनों में से कोई दिया है और या माई में से तो आप उसे योर में चेंज कर दें। बस यही एक बात आपको समझनी है, इसके बाद आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं किस प्रकार से हम आंसर से क्वेश्चन बनाएंगे। देखिए, जब आपका आंसर यस या नो में दिया हुआ हो तो आपको क्वेश्चन जो है हेल्पिंग Verb से शुरू करना है, ये आपको पता होना चाहिए। अब आप इसकी trick भी देख लो कैसे करोगे। सेंटेंस में शुरू में आपको यस या नो दिया होगा, उसे आपको हटाना है। इसके बाद आप हेल्पिंग Verb, फिर सब्जेक्ट और इसके बाद मेन Verb और फिर अदर वर्ड आपको लिखने हैं। ये मैंने यहाँ पे हेल्पिंग Verb लिख दी है, इससे पहले मैंने बताया था। अब ये सेंटेंस देखिए, ये आंसर है यस ही इज ए स्टूडेंट। शुरू में यस दिया है, इसका मतलब ये हेल्पिंग Verb से शुरू होगा हमारा क्वेश्चन और इसको आपको हटा देना है। तो यस आपने हटा दिया, इसके बाद हेल्पिंग Verb इज लिखोगे, सब्जेक्ट और फिर ये ऐसे कैसे, तो इज ही ए स्टूडेंट और फिर आप क्वेश्चन मार्क लगा दोगे। देखिए कितना आसान है। चलिए अब आप देखिए, yes I am playing cricket, yes आया है मतलब हेल्पिंग Verb से शुरू होगा हमारा क्वेश्चन। यस को हटा दो। अब आपको क्या करना है, हेल्पिंग Verb पहले लिखना है। लेकिन यहाँ पे एक चीज देखिएगा, सब्जेक्ट हमारा क्या है, आई, और इसको मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि आई हमारा यू में चेंज होता है। तो जब ये यू बन जाएगा तो आई के साथ एम था तो यू के साथ हेल्पिंग Verb आती है आर, ये आपको विशेष ध्यान रखना है।
तो आर आप हेल्पिंग Verb लिखोगे, इसके बाद सब्जेक्ट आई को चेंज करोगे यू में, क्योंकि यू के अनुसार आर लगना है। इसके बाद क्या हो जाएगा आपका सब्जेक्ट हो गया, Verb आ जाएगी प्लेइंग और फिर आगे कैसे कैसे, तो आर यू प्लेइंग क्रिकेट और फिर क्वेश्चन मार्क। देखिए कितना आसान है। Next, no he can not speak Hindi. No से शुरू है, इसका मतलब हेल्पिंग Verb से शुरू होगा हमारा क्वेश्चन। क्या है यहाँ पे, कैन है हेल्पिंग Verb, कैन लिख दो, सब्जेक्ट ही लिख दो, स्पीक और हिंदी। यहाँ पे एक वर्ड आया था नॉट, ध्यान रखिएगा यस या नो वाले में जब सेंटेंस के बीच में यानी वो नेगेटिव है तो आपको वहाँ से नॉट वो शब्द जो है आपको हटा देना है। तो आपको यहाँ से भी हटा देना है, किस सेंस में, जब आपका क्वेश्चन हेल्पिंग Verb से शुरू हो तब, ध्यान रखिएगा। डब्ल्यू एच के लिए अलग रूल्स है, वो मैं आपको आगे बताऊँगा। अब आप देखिए नेक्स्ट, जब मान लीजिए आपको हेल्पिंग Verb ना दी हो सेंटेंस में, तो फिर आप यदि वो प्रेजेंट में है, यानी हेल्पिंग Verb नहीं दी है तो दो ही कंडीशन बनती है, या तो सेंटेंस हमारा प्रेजेंट इंडेफिनेट में होगा या पास्ट इंडेफिनेट में। तो प्रेजेंट इंडेफिनेट में है तो Verb की फर्स्ट फॉर्म होगी या उसके साथ एस या ई एस लगा होगा, तो आप डू या डज का यूज करोगे सब्जेक्ट के अनुसार। और यदि आपको Verb की सेकंड फॉर्म दी हुई है तो वो आपका पास्ट इंडेफिनेट में होगा और आपको वहाँ डिड का यूज करना है। ध्यान रखिएगा डिड, डज और डू के साथ हमेशा Verb की फर्स्ट फॉर्म यूज होती है। क्लियर है? तो यहाँ देख लेते हैं। Yes he writes a letter, हाँ ही राइट्स ए लेटर, वह एक पत्र लिखता है। ही के साथ राइट्स आया है, एस या ई एस Verb की, मतलब प्रेजेंट इंडेफिनेट का ये सेंटेंस है। आप क्या करोगे, यस को तो हटा ही दोगे, हेल्पिंग Verb लगाओगे, सब्जेक्ट ही है तो ही के साथ प्रेजेंट इंडेफिनेट में डज का यूज होता है, सिंगुलर के साथ डज और प्लूरल के साथ डू का यूज। फिर ही, फिर यहाँ Verb की फर्स्ट फॉर्म ध्यान रखिएगा, यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म आती है, एस या ई एस होता है वो हट जाता है ये लेटर, फिर आपको क्वेश्चन मार्क लगाना, देखिए कितना आसान है। Next, yes I write a letter. अब यहाँ पे सब्जेक्ट हमारा आई था तो आई चेंज हो जाता है यू में और यू के साथ यूज होता है डू. क्लियर है? तो do you write a letter. अब आप इसको देखिए, ही रोट ए लेटर, यहाँ पे ही रोट, राइट की सेकंड फॉर्म में रोट, यानी इसका मतलब ये पास्ट इंडेफिनेट में है। तो पास्ट इंडेफिनेट में हमेशा हेल्पिंग Verb एक ही है, वो होती है डिड. फिर सब्जेक्ट लिखोगे, फिर यहाँ Verb की फर्स्ट फॉर्म, क्योंकि डिड के साथ हमेशा Verb की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो did he write a letter और फिर क्वेश्चन मार्क। देखिए कितना आसान हो गया आपका कॉन्सेप्ट, बस आपको केवल इतना ही ध्यान रखना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ पे ज्यादा स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ हेल्पिंग Verb नहीं दी होती और यहाँ पे दिक्कत हो जाती है, इसलिए मैंने इस टॉपिक को अलग से लिया है।
नेक्स्ट अब हम लेते हैं W H word. W H word में सबसे पहले हूँ, हूँ का मतलब कौन या किसने, ये व्यक्तियों के लिए यूज होता है सब्जेक्ट के रूप में। क्या trick है हूँ से क्वेश्चन बनाने की? सब्जेक्ट को आपको हटा देना है, जो आंसर में आपका सब्जेक्ट दिया उसको हटा दो, उसकी जगह पे आपको हूँ लगाना है और बाकी वैसे वैसे लिख देना। जैसे रवि केम हियर, तो यहाँ पे आपको हूँ से बनाना है, ये आपकी Verb है और ये सब्जेक्ट है। तो Verb यानी मेन Verb से पहले का जो पार्ट हमारा होता है वो सब्जेक्ट माना जाता है। क्लियर है? आपको क्या करना है, इस सब्जेक्ट को हटा देना है और आगे वैसे वैसे लिख देना है हु केम हियर। अब देखिए ये यहाँ पे क्या था, ये पास्ट इंडेफिनेट में कम की सेकंड फॉर्म है, तो आपको डिड वगैरह यहाँ कुछ नहीं लगाना, हु के साथ सीधा आपको सब्जेक्ट के स्थान पे हु लिखना है और बाकी का वैसे के वैसे लिख देना है और क्वेश्चन मार्क लगा देना है। ऐसे देखो रवि टीचर्स मी हिंदी, ये हमारा सेंटेंस है, हूँ से आपको बनाना है, दिया हुआ होगा वहाँ आपको हूँ लिख के डॉट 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 दिया होगा कि, तो आपको यहाँ रवि के स्थान पे हूँ लगाना है और बाकी का वैसे के वैसे उतार देना है। Next I was playing cricket. अब यहाँ पे देखिए I was playing cricket, subject कौन सा है, आई। आई को आप हटा दो और वाज प्लेइंग क्रिकेट वैसे वैसे लिख दो और आई के स्थान पे आप हूँ लिख दोगे सब्जेक्ट के स्थान पर, बाकी वैसे वैसे उतार दोगे। देखिए कितना सिंपल है। नेक्स्ट हम लेते हैं हुम। हुम का मतलब होता है किसका या किसकी। इसका यूज भी व्यक्तियों के लिए होता है और ऑब्जेक्ट के रूप में किया जाता है। देखिए हुम का यूज सब्जेक्ट के रूप में और हुम का यूज ऑब्जेक्ट के रूप में। इसकी देख लीजिए trick क्या है। हुम से आपको क्वेश्चन बनाना हो तो Verb प्लस आपको नाउन दी हुई होगी Verb के जस्ट बाद, नाउन या प्रोनाउन होगा कोई, तो Verb के बाद आपको जो नाउन या प्रोनाउन दी हुई है उसको आप हटा दोगे। इसके बाद हुम, फिर हेल्पिंग Verb और बाकी वैसे के वैसे लिख दोगे। जैसे देखिए I met Rani in the school, I met Rani in the school, तो I met रानी ये हमारी मेन Verb है, इसके बाद रानी यानी ये नाउन दी हुई है। क्लियर है ना, ये नाउन है तो यहाँ इसको आप हटा दोगे। क्लियर है, इसको हटा करके होम का यूज करोगे, लिख दिए होम। और देखिए मैट यहाँ पे मीट की सेकंड फॉर्म है, मतलब ये सेंटेंस हमारा था पास्ट इंडेफिनेट में, तो यहाँ हेल्पिंग Verb का यूज होगा डिड. आई आया है, आई के साथ आपको क्या लिखना है यू, फिर Verb की फर्स्ट फॉर्म, फिर आप वैसे वैसे उतार दो और क्वेश्चन मार्क लगा दो। इस प्रकार से आपको होम से क्वेश्चन बना देना है जब आपको एक आंसर दिया हुआ हो। अब नेक्स्ट देखिए ही टीचर्स मी हिंदी, यहाँ पे आप कैसे बनाओगे। देखिए यहाँ पे लिखा है टीचर्स, यानी ये क्या है हमारी Verb है और इसके बाद मी यानी प्रोनाउन है, तो लिखा है या नाउन या प्रोनाउन हो तो हटा दो, ये प्रोनाउन है इसको आप हटा दोगे और इसके स्थान पे आप लगा दोगे हुम।
ये लगा दिया हुम। सब्जेक्ट क्या है? ही। टीचर्स आया है यानी प्रेजेंट इंडेफिनेट का है तो ही के साथ डज का यूज होगा। हुम डज ही Verb की फर्स्ट फॉर्म और ये वैसे के वैसे, तो whom does he teach Hindi और question mark. Your daughter was playing with Rani. अब आप देखिए यहाँ पे प्लेइंग ये Verb है और इसके साथ ये आपकी यहाँ नाउन हो गई। क्लियर है? इससे पहले प्रीपोजिशन आया है तो इसको वैसे वैसे रहने देंगे। तो हम सेंटेंस की शुरुआत ही यहाँ से करेंगे विथ यानी प्रीपोजिशन प्लस इसकी जगह आप यूज करोगे हुम का, तो विथ हुम। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए क्या है, your daughter. ठीक है, तो योर को आप किसमें बदलोगे, माई में। ठीक है, my daughter. तो योर के साथ भी आपने वाज का यूज किया और माई के साथ भी वाज का यूज होगा। इसके बाद Verb ऐसे कैसे आ जाएगी। अच्छा, इसका एक और तरीका है, आप चाहे तो विथ को यहाँ सबसे लास्ट में भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप हुम के साथ भी लिख सकते हैं और यहाँ बाद में भी लिख सकते हैं, दोनों में से कैसे भी लिख सकते हो। नेक्स्ट है विच। विच का मतलब होता है कौन सा, कौन सी, और ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों के रूप में कार्य करता है। किस सेंस में, सिलेक्शन या चॉइस, यानी चुनाव करने के लिए, पसंद करने के लिए, आपके पास कई चीजें उनमें से आपको सिलेक्ट करने के लिए। क्या trick है इसकी, विच से क्या आपको क्वेश्चन बनाना है तो सिलेक्शन चॉइस को आप विच में चेंज कर दोगे। इसके बाद विच के साथ आपको नाउन का use करना है, फिर हेल्पिंग Verb, सब्जेक्ट और फिर मेन Verb. देखिए आंसर है सी लाइक्स ब्लू शर्ट, यानी वह ब्लू शर्ट पसंद करती है। तो यहाँ पे आप देखिए उसकी सिलेक्शन क्या है, चॉइस क्या है, ब्लू। ठीक है ना, ब्लू है यानी ब्लू कलर की शर्ट। तो यहाँ पे जो ब्लू है इसी को, इस चॉइस को आपको बदलना है विच में, बदल दिया विच। इसके बाद नाउन क्या थी हमारी, ये शर्ट, तो विच शर्ट प्रेजेंट इंडेफिनेट का है, तो यहाँ हमारा सब्जेक्ट है सी, सी के साथ डज का use करोगे, डज सी लाइक Verb की फर्स्ट फॉर्म। देखिए कितना आसान है, which shirt does she like. I like mango most. अब इस सेंटेंस को देखिए आप, यहाँ पे क्या है, मैंगो दिया है, सिलेक्शन क्या है, मैंगो, लेकिन मैंगो एक क्या है, फ्रूट है, और इसके साथ वो नाउन नहीं दी हुई आपको। ठीक है ना, तो आप विच लिखोगे, विच के बाद आप लिख दोगे फ्रूट, क्योंकि मैंगो एक क्या है, फ्रूट है। सब्जेक्ट आई है, आई चेंज हो जाएगा यू में और यू के साथ आएगा डू, क्योंकि ये प्रेजेंट इंडेफिनेट का। इसके बाद फिर लाइक मोस्ट, ऐसे आपको चेंज कर देना है। Next, Rani is the more intelligent of the two girls, इस तरह भी सेंटेंस हो सकता है। तो आपको क्या करना है यहाँ पे, which of the two girls, यहाँ से स्टार्ट करना है आपको विच लगा करके, और ये जो प्रीपोजिशन के बाद वाला पार्ट है इसको लिख देना है। फिर आपको यहाँ ऐसे कैसे क्या लिखना है, हेल्पिंग Verb लिखनी है और आगे का पार्ट उतार देना है, क्योंकि रानी को यहाँ जो सब्जेक्ट ये है इसको आपको हटा देना है यहाँ से, और इसकी जगह आपको विच का use करना है। फिर ये, ये वाला पार्ट आपको लिखना है। क्लियर है?
नेक्स्ट है हुज, किसका, किसकी, पजेसिव के रूप में यूज होता है। और यहाँ पे जो प्रोनाउन है जैसे माई और हिज, हर, योर, देयर, इनके साथ नाउन जरूर आती है। तो आप क्या करोगे, हुज से आपको क्वेश्चन बनाना है तो हुज प्लस नाउन, ठीक है। इसके बाद helping verb, subject, main verb और अदर। जैसे रवि परचेज माई बाइक, तो यहाँ पे आप देखिए माई क्या है, ये प्रोनाउन है प्लस ये नाउन है बाइक, ठीक है। तो आप कैसे लिखोगे, हुज प्लस नाउन, माई के स्थान पे हुज और ये नाउन। क्या लिखा आपने, ये प्रोनाउन हो गया, ये नाउन हो गई। तो हुज बाइक, ये परचेज यानी सेकंड फॉर्म है, तो पास्ट इंडेफिनेट में था, सब्जेक्ट रवि है, कोई भी हो, डिड का use करना है, डिड रवि और परचेज, ये यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी, फिर क्वेश्चन मार्क। कहने का मतलब ये है, ये जो नाउन है इससे पहले जो भी प्रोनाउन हमारा आए इनमें से उसको आपको हुज में चेंज कर देना है, फिर हुज के साथ इस नाउन का use करना है। Next, this is my mobile, तो माई यहाँ प्रोनाउन है, मोबाइल यहाँ नाउन है, माई को हुज मोबाइल लिखो आप, हुज मोबाइल, Verb is और ये this. I shall buy his car, his car, तो क्या हो जाएगा, हुज कार, ठीक है। हुज कार, आई चेंज होगा यू में, तो यू के साथ हम विल का use करते हैं और आई के साथ सेल का, तो यहाँ हेल्पिंग Verb भी बदल जाएगी, यू के साथ विल का और फिर बाय और फिर क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट है वाई, वाई यानी क्यों या किस लिए, यानी कारण या उद्देश्य यानी पर्पज के लिए इसका use हम करते हैं। क्या trick है, वाई से जब क्वेश्चन बनाना हो तो why plus helping verb subject, इसके बाद मेन Verb. इसमें एक चीज और ध्यान रखें, कारण उद्देश्य बताने वाले कुछ इस तरह के वर्ड हो सकते हैं, जैसे because, if, therefore, to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, इनको हटा देना है और इनके आगे भी यदि आंसर में कोई पार्ट दिया है तो उसको भी हटा देना है। देखिए कैसे, Ravi goes to school to read, यहाँ पे आया टू प्लस Verb की फर्स्ट फॉर्म यानी टू रीड। क्या करोगे, वाई से शुरू करो, वाई, इसके बाद हेल्पिंग Verb रवि है, प्रेजेंट इंडेफिनेट है, डज का use, रवि, यहाँ पे गो फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी टू स्कूल और टू रीड इसको आपको हटा देना है। मैंने यहाँ लिखा भी है कि यहाँ पे हटा देना। वैसे ये उद्देश्य को दिखा रहा है कि Ravi goes to school to read, Ravi school जाता है टू रीड यानी पढ़ने के लिए। Next, my father punish me because I went to Kota, तो माय फादर पनिश मी, यहाँ पे देखिए सेंटेंस इनसे शुरू हुआ है, इसका मतलब वाई से शुरू होगा, ये हमको पता है। वाई से शुरू कीजिए, लिख दो वाई, ये क्या है, पास्ट इंडेफिनेट में है, डिड का use होगा। वाई डिड, माई की जगह your, why did your father, first form punish, me की जगह यू, बिकॉज या उसके बाद या लिखा है जो भी आए उसको यहाँ से आपको हटा देना है, मतलब इसके बाद जो भी है उसको पूरे को पूरा हटा दो।
We work hard to pass, change कीजिए वाई से वाई, वी का चेंज होगा यू में। सेंटेंस हमारा प्रेजेंट इंडेफिनेट का है, यू के साथ डू का यूज, Verb की फर्स्ट फॉर्म और ये हार्ड टू प्लस Verb की फर्स्ट फॉर्म, इसको हटा दो। क्लियर है, बहुत आसान है। नेक्स्ट है वाट। वाट का मतलब होता है क्या या कौन सा। इसकी क्या trick है, देखिए वाट से क्वेश्चन बनाना हो तो Verb के बाद वाली नाउन को वाट में बदल दो और फिर बाकी वैसे वैसे रहेगा। लिखा है I am playing football, Verb के बाद नाउन क्या है, फुटबॉल, इसको वाट में बदल दो, लगा दो वाट, इसकी लग गई। आई है सब्जेक्ट, चेंज होगा किसमें, यू में, और यू के साथ आर का यूज हो, होगा, तो व्हाट आर यू प्लेइंग, और इसको तो हमने हटा ही दिया क्योंकि इसमें चेंज किया इसलिए क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। He wrote a letter to his brother, क्या करना है, Verb के बाद वाली नाउन को वाट में बदल देना है। Verb के बाद क्या है, रॉट, रॉट के बाद क्या है, लेटर, ठीक है, इसको आप वाट में बदलो। पास्ट इंडेफिनेट का है, did he write to his brother, clear. Next, he likes this mobile, क्या करोगे, Verb ये है, इसके बाद आया दिस मोबाइल, इसको हटा दोगे आप, इसकी जगह वाट लगाओ, लाइक्स है, Verb की फर्स्ट फॉर्म है, S I S subject ही है, डज का यूज करो, does he like, clear. Next where, where मतलब होता है कहाँ, स्थान के सेंस में इसका यूज होता है किसी स्थान के लिए। तो वेयर से आपको क्वेश्चन बनाना है, क्या करना पड़ेगा, जो जो जगह स्थान दी हुई है उसको आप वेयर में चेंज कर दो, इसके बाद आपको वैसे वैसे लिख देना है, हेल्पिंग Verb, सब्जेक्ट और मेन Verb. जैसे I am going to school, I am going to school कहा जा रहा है, वेयर से आप Question Framing कीजिए। तो आप कहाँ जा रहे हैं, स्कूल, टू स्कूल, इस यानी स्थान आ गया, तो इसको आप किसमें चेंज करोगे, वेयर में, तो इसको चेंज कर दो आप वेयर। फिर यहाँ आई है, यू में चेंज करोगे, इसके साथ आर आएगा, वेयर आर यू गोइंग, ये लो और क्वेश्चन मार्क लगा दो। He works here, present indefinite में है, ही वर्क्स हियर, वह यहाँ काम करता है, कहाँ, यहाँ, स्थान क्या दिया है, हियर, इसको हटा दो, वेयर में चेंज कर दो। सब्जेक्ट ही है, डज का यूज होगा, डज ही वर्क, ये लो। शी वेंट टू जयपुर, किसमें है, पास्ट इंडेफिनेट में है, कहाँ, शी वेंट टू जयपुर, वह कहाँ गई, जयपुर, टू जयपुर, यानी कि ये स्थान हो गया, इसको वेयर में चेंज कर दो, डिड शी गो, बहुत आसान है। नेक्स्ट व्हेन, व्हेन का मतलब कब, यानी टाइम से है इसका मतलब। क्या trick है, व्हेन से क्वेश्चन बनाना हो, जो समय दिया है टाइम को आप व्हेन में चेंज कर दो, इसके बाद हेल्पिंग Verb, सब्जेक्ट और main Verb. She came at 5 P M, यानी वह 5 बजे आई, कितने बजे, 5 बजे, तो ये जो टाइम है ना, इसी को आप व्हेन में चेंज कर दो, कर दिया व्हेन। पास्ट इंडेफिनेट का था, सेकंड फॉर्म है कम की came, did she come, clear.
Next, he will go to Jaipur tomorrow. तो he will go to Jaipur, वह जयपुर जाएगा, टुमारो यानी आने वाला कल। तो क्या दिया है समय, आने वाला कल, इसकी जगह आप व्हेन का यूज करो। When will he go to Jaipur, clear है। Next, he sleeps at ten o'clock, वह दस बजे सोती है। टाइम दे दिया दस बजे का, इसको चेंज कर दो व्हेन में। सेंटेंस हमारा प्रेजेंट इंडेफिनेट का है, सी के साथ does she sleep. Next how, how का मतलब होता है कैसे, कोई काम करने का तरीका है, आपसे हालचाल पूछा जा रहा है किसी साधन के द्वारा, तो यहाँ हम हाउ का यूज करते हैं। क्या पैटर्न है हाउ से क्वेश्चन बनाने का। देखिए जो भी आपका तरीका हालचाल या साधन है उसको हाउ में बदल दो और बाकी पैटर्न वैसे के वैसे रहेगा। जैसे आंसर है आई एम फाइन, तो हाउ कैसे आप, यही हुआ ना, फाइन मतलब आपका हालचाल पूछा है तो आपने कहा फाइन, तो इस फाइन को आप चेंज कर दो हाउ में। सब्जेक्ट आई है, यू बदलेगा, यू के साथ आर, तो हाउ आर यू, ये लीजिए आपका क्वेश्चन बन गया। He goes to school on foot, यानी वह स्कूल जाता है कैसे, ऑन फिट यानी पैदल। तो उसका जाने का जो तरीका है, कैसे जाता है, किस साधन से, यानी कोई साधन नहीं, केवल पैदल जाता है, ऑन फिट। इसको हाउ में चेंज कर दो, तो हाउ प्रेजेंट इंडेफिनेट का ही के साथ डज यूज होगा, तो how does he go to school और question mark. She was running rapidly, यानी वह दौड़ रही थी, कैसे, रैपिडली तेजी से, तो इस रैपिडली को है ना किसमें चेंज कर दो, हाउ में। How was she running, देखिए कितना आसान है। अब लेते हैं हाउ से रिलेटेड ही हाउ लॉन्ग, इसका मतलब होता है कितनी देर या कितना लंबा, समय की अवधि या लंबाई के लिए इसका यूज हम करते हैं। हाउ लॉन्ग से क्वेश्चन बनाएंगे, कैसे बनाओगे आप, समय की अवधि दी हुई है या लंबाई है उसको तो आप हाउ लॉन्ग में चेंज कर दो। इसके बाद हाउ लॉन्ग के बाद हेल्पिंग Verb, सब्जेक्ट और मेन Verb. देखिए कैसे, this room is ten feet long, देखिए पता चल गया ना ये रूम कितना लंबा है, टेन फीट लॉन्ग यानी दस फीट लंबा है। तो आप क्या करोगे यहाँ पे, ये जो टेन फीट लॉन्ग है, लंबाई दी हुई, इसको चेंज किसमें करोगे, how long verb is this room और question mark. He has been playing for three hours, यानी वह तीन घंटे से खेल रहा है। तो समय अवधि दे दी, कितने समय से, तीन घंटे से। इसके स्थान पे हाउ लॉन्ग का यूज करोगे, तो हाउ लॉन्ग फिर हैज ही बीन, इसको हम दो भागों में तोड़ते हैं। आपने जब टेंस पढ़ा होगा तो वहां पे आपने देखा होगा कि प्रेजेंट जो है परफेक्ट एंड कंटिन्यूअस में, तो हैज ही बीन और फिर प्लेइंग।
नेक्स्ट हाउ मैनी, इसका यूज हम करते हैं कितने के सेंस में, नंबर यानी संख्या के लिए जिनको हम काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं। क्या है पैटर्न? संख्या को हाउ मैनी में बदल दो और उसके बाद आप क्या करोगे, उस संख्या को हाउ मैनी में जो बदलोगे आप, यहाँ आपको हाउ मैनी लिखना है। हाउ मैनी के बाद नाउन, फिर हेल्पिंग Verb, सब्जेक्ट और मेन Verb. क्लियर? तो आई हैव टू पेन्स यानी मेरे पास दो पेन है, तो गिन सकते हो आप पेनों को। हाउ मैनी कितने, हाउ मैनी से यूज करोगे, हाउ मैनी यानी ये संख्या थी, इसकी जगह हाउ मैनी, फिर पेन्स, हैव आई की जगह पे you. Clear? He bought three books यानी उसने तीन किताबें खरीदी, कितनी? तीन। तो हाउ यहाँ पे मैनी का यूज, क्या खरीदी? किताबें, बुक्स। फिर ये किसका है? पास्ट इंडेफिनेट का है, डिड का यूज होगा, did he buy. Clear? Next है हाउ मच, कितना या कितनी, इसका यूज हम मात्रा के लिए करते हैं, क्वांटिटी के लिए, अनकाउंटेबल जिसको काउंट नहीं किया जाता। क्या करोगे आप, हाउ मच से क्वेश्चन बनाना हो तो मात्रा को हाउ मच में बदल दो और हाउ मच के बाद वो नाउन आएगी, फिर हेल्पिंग Verb, सब्जेक्ट और मेन Verb. जैसे आई हैव टू के जी राइस, मेरे पास दो किलो चावल है। चावल क्या है? एक अनकाउंटेबल है, ठीक है। मात्रा दी हुई आपको कितनी? टू के जी, इसको बदल दो हाउ मच, फिर नाउन आपका राइस, हैव और आई को बदल दोगे यू में, ये हो गया। He bought three litre milk, ठीक है, he bought three litres milk, तो कितना? थ्री लीटर, ये मात्रा है आपकी। थ्री लीटर को हाउ मच में बदलो, इसके बाद ये नाउन मिल्क, और ये किसका है? पास्ट इंडेफिनेट का है, डिड ही बाई। देखिए कितना आसान है। अब नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए, मैं एक बार और समझा देता हूं। यदि आंसर में नॉट हो तो आप क्या करोगे, हेल्पिंग Verb वाले में तो नॉट हटा दोगे, ये मैंने आपको पहले ही बताया है। लेकिन डब्ल्यू एच वर्ड में नॉट आपको नहीं हटाना जब सेंटेंस के बीच में नॉट दिया हुआ हो। जैसे he was not playing cricket, इसको यदि हमें डब्ल्यू एच वर्ड से बनाना है तो आप लिखोगे वाज ही प्लेइंग क्रिकेट, यहां से आप नॉट हटा दोगे। क्लियर है? लेकिन यदि इसी सेंटेंस को हमें डब्ल्यू एच वर्ड से बनाना है, जैसे व्हाट से, तो what was he not playing, यहाँ आप नॉट नहीं हटाना। डब्ल्यू एच वर्ड से हम क्वेश्चन बनाते हैं तो आपको सेंटेंस में दिए हुए नॉट को नहीं हटाना है। एक और एग्जाम्पल ले, he will not go to Jaipur, तो यदि ये हम हेल्पिंग Verb से बना रहे हैं तो will he go to Jaipur, not हटा देंगे। लेकिन यदि आप डब्ल्यू एच वर्ड से बना रहे हैं तो where will he not go, not आप नहीं हटाओगे। देखिए बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, मैंने आसान भाषा में समझाया है, आपको पूरा समझ में आ गया होगा। ये आपके लिए एक प्रैक्टिस सेट मैंने दिया हुआ है, ये आपका यहाँ आंसर दिया हुआ है, इनसे आपको क्वेश्चंस बनाने हैं और एग्जाम में भी आपको इस तरह लिखा हुआ आएगा, क्योंकि यस या नो आ गया तब तो आप समझ जाओगे हेल्पिंग Verb से बनाना है, लेकिन आपको डब्ल्यू एच वर्ड से बनाना है तो उस वर्ड को आपको लिखा होगा, उसके बाद क्वेश्चन लिखा होगा, तो आपको इसमें चेंज कर देना है, बहुत ही आसान है।
आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। यदि आप चैनल पे नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए आपका अपना चैनल SR JAJORIYA। धन्यवाद।